Hello friends, last video में हम लोगों ने देखा था simplification of the numerical expression. आज हम लोग simplification ऑफ न्यूमेरिकल एक्सप्रेशन के कुछ डेसिमल एंड फ्रैक्शन के सम्स देखूंगे। ओके, तो चलिए हम लोग स्टार्ट करते हैं सम्स को। तो simplification of numerical expression last video में हम लोग समझ चुके हैं। आज उसके डेसिमल के कुछ एग्जाम्पल्स देख लेते हैं, डेसिमल के सम्स किस तरह सॉल्व करते हैं। ओके, तो हम लोग simplification करने के लिए क्या फॉलो करते हैं, dmas rule को। ओके, dmas rule क्या है, division, then multiplication, then addition, then subtraction. Okay, तो simplification करने के लिए always we follow dmas rule. Okay, तो इसमें भी मैंने देखिए यहाँ पे जो एग्जाम्पल लिया है उसमें देखिए डिवीजन है, मल्टीप्लिकेशन है एंड एडिशन है। ओके, तो सबसे पहले हमें क्या सॉल्व करना पड़ता है, आप लोगों ने प्रैक्टिस किया होगा। तो सबसे पहले हमें डिवीज़न, सबसे पहले क्या सॉल्व करेंगे, डिवीज़न। ओके, तो चलिए डिवीज़न क्या है इसमें, दिस। तो डेसिमल के डिवीज़न में कैसे सॉल्व करते हैं आप लोग को आइडिया होगा। हम लोग चलिए रफ में करके देख लेते हैं, आप लोग के लिए अच्छा होगा। ओके, तो 2.5 डिवाइड बाय 5, तो कितने टाइम्स में आ जाएगा, 0.5। This is the question. Okay, तो यहाँ पर डिवीजन क्वेश्चन क्या आया, 0.5। ओके, मल्टीप्लिकेशन लेफ्ट जो भी है उसे हम लोग नीचे कॉपी कर लेंगे, plus two, then division, then multiplication. Okay, तो मल्टीप्लिकेशन, देन हम लोग कौन से स्टेप को इसको मल्टीप्लाई करेंगे, तो फोर टू फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, डेसिमल कहाँ होगा हमारा, वन टू, टू डिजिट के पहले, तो क्या हुआ, zero point two zero. Okay, plus two, then addition two decimal two zero. This is the answer. Okay, I hope आप लोग को समझ में आ गई होगी। नेक्स्ट टर्म्स एक और एग्जांपल हम लोग देख लेते हैं। तो इसमें क्या क्या है हमारा, एडिशन, मल्टीप्लिकेशन एंड सब्ट्रैक्शन। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, मल्टीप्लिकेशन। सबसे पहले क्या करेंगे हम लोग, मल्टीप्लिकेशन। लेफ्ट क्या करेंगे, कॉपी कर लेंगे, five point three plus six five ज़ा थर्टी, सिक्स फाइव जा thirty, decimal one two, two digit के पहले है तो यहाँ पर zero point three zero minus two point one. Okay, now addition, तो एडिशन कर लेते हैं हम लोग। एडिशन क्या होगा, zero three three six decimal five, five point six zero minus two decimal one. Okay, now subtraction. Okay, तो हम लोग ने वही dmas rule को फॉलो करते हुए आगे प्रोसीड्स किया है। तो ओके, नाउ सब्ट्रैक्शन करेंगे तो क्या होगा हमारा subtraction, zero five three, five minus two three. Okay, then answer is three point five zero. Okay, चलिए अब हम लोग क्या दो डेसिमल के साथ, अब हम डेसिमल का भी कॉन्सेप्ट आप लोग के लिए क्लियर हो गया होगा और एक एग्जांपल हम लोग फ्रैक्शन का भी देख लेते हैं जिससे आप लोग का simplification का सम्स करने में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। ओके, तो देखिए जो मैंने एग्जांपल लिया है इसमें ऑलमोस्ट ऑल ऑपरेशन है, डिवीजन भी है, एडिशन, मल्टीप्लिकेशन एंड सब्ट्रैक्शन, सारे ऑपरेशंस है। तो सबसे पहले Dmas को फॉलो करेंगे, तो Dmas को फॉलो करते समय सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, डिवीजन। सबसे पहले हम लोग डिवीजन करेंगे। ओके, तो डिवीजन करने के लिए ओके हम लोग रफ यूज कर लेते हैं। ओके, तो seven point eight division five by four, it means seven point eight multiply four by five. Okay, तो क्या हुआ हमारा सेवन बाय टेन। डिवीजन क्या हुआ हमारा सेवन बाय टेन। तो यहाँ पर लिख लेते हैं हम लोग seven by ten plus three by five multiply one by four minus three by ten. Next step क्या होगा, दिस मल्टीप्लिकेशन। ओके, चलिए तो नेक्स्ट स्टेप हम लोग करते हैं। सेवन बाई टेन हम लोगों ने एज इट इज उतार लिया, प्लस मल्टीप्लाई करवाएंगे हम लोग तो क्या हो जाएगा, थ्री वन जा थ्री, फाइव फोर जा Twenty minus three by ten. Okay, अब हम लोग इसको सेम रूल फॉलो करेंगे जैसे फ्रैक्शन का एडिशन सब्ट्रैक्शन करते हैं बाय टेकिंग एलसीएम। ओके, तो एलसीएम लेंगे तो हमारा क्या हो जाएगा ये ट्वेंटी। डाउट हो तो हम लोग कर लेते हैं। तो एलसीएम क्या है, five two is ten, ten two is twenty. Okay, तो आप लोग की डाउट क्लियर हो गई होगी। तो हम लोग तीनों का एलसीएम इकट्ठा ले लिए हैं, भले इसे स्टेप बाय स्टेप ही करेंगे लेकिन हम लोग एलसीएम इकट्ठा ले लिए हैं। तो टेन टू इज़ ट्वेंटी टू, टू सेवन ज़ा फोर्टीन माइनस ट्वेंटी वन ज़ा twenty, sorry plus three minus ten two is twenty, two three is six. तो सबसे पहले मुझे क्या करना है, एडिशन, एडिशन करेंगे। ओके, ऐड कर लिए fourteen plus three seventeen by twenty, sorry seventeen, fourteen plus three seventeen minus six. Okay, next step seventeen minus six eleven, eleven by twenty, this is the answer. Okay, I hope आप लोग को समझ में आ गया होगा, इसलिए मैंने एग्जाम्पल उसी तरह के लिए जैसे आप लोग का कॉन्सेप्ट क्लियर हो सके। हमें जब भी simplification के कोई भी सम्स हमें सॉल्व करना होता है तो सबसे हम लोग dmas rule को फॉलो करते हैं। एकदम आइज क्लोज करके आप लोग dmas rule को लर्न कीजिए और उसे हमेशा dmas rule को फॉलो करते हुए फ्रैक्शन को simplification को सॉल्व करिए, चाहे वो डेसिमल की हो या FRACTIONAL NUMBER के हो, कुछ भी हो, simplification करने के लिए ऑलवेज फॉलो dmas rule, तो आपकी कभी कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। ओके, तो इसके साथ आपका चैप्टर ये कंप्लीट होता है बच्चों। ओके, बाय बाय, फिर मिलेंगे हम लोग नए चैप्टर के साथ।